तो दोस्तों राजस्थान में प्राइवेट स्कूल में RTE admission session दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए एडमिशन की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। इस वीडियो में मैं आपको RTE admission की फुल प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूं। यानी RTE admission के लिए कुछ जो बेसिक रूल हैं, कुछ बेसिक नियम हैं, उनके बारे में आपको बताऊंगा। कुछ बेसिक बातें हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। आवेदन तिथि है, आवेदन कैसे करें, कहां से करें, वो भी आपको बताऊंगा। Document या फिर दस्तावेज के बारे में आपको बताऊंगा। यानी ए से लेके जेड तक कंप्लीट जानकारी है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। इसलिए जो वीडियो है वो अभिभावक साथियों के लिए बड़ी ही खास होने वाली है। देखिए दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा ये जो वीडियो है, आगे जो भी बातें मैं वीडियो में बताने वाला हूं, तो यहां पे देखिए बालक या फिर अभिभावक को आधार मानते हुए मैंने आगे ये जानकारी दी है। लेकिन यहां पर देखिए हमारे जो स्कूल साथी हैं वो भी इस वीडियो की मदद से कुछ एक्स्ट्रा जानकारी प्राप्त है वो कर सकते हैं। अगर आपको जानना है तो वीडियो के साथ वो आप बने रहिए। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों लंबे अरसे के बाद हम सबका इंतजार है वो कंप्लीट हो गया, क्योंकि इस बारे में न जाने कितने अभिभावक साथियों ने, स्कूल साथियों ने कितने कमेंट किए हैं, कितने इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज किए हैं, न जाने कितने मेल हैं कि RAJ GURU JI इस बार सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए एडमिशन की जो प्रोसेस है वो कब से शुरू होगी। तो फाइनली दोस्तों एडमिशन की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है और मैंने भी देखी है, आपको पहले वीडियो के माध्यम से जानकारी दी थी कि एडमिशन की जो प्रोसेस है नए सेशन के लिए वो मार्च के अंतिम सप्ताह से है वो शुरू हो जाएगी। और भैया आज अट्ठाईस मार्च है, प्रोसेस है वो शुरू हो गई है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं इन एडमिशन को लेके कुछ आपको बेसिक जो जानकारी है, बेसिक जो रूल है उनके बारे में आपको बताऊंगा। उसके बाद आवेदन तिथि और दस्तावेजों के बारे में आपको बताऊंगा। इसलिए देखिए थोड़ी वीडियो है वो लंबी जरूर हो सकती है, आप वीडियो को स्किप है वो मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हो और जो जानकारी मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूं फिर वही जानकारी आप मुझे कमेंट में पूछते हो, इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हो, मेल करते हो, तो भैया मेरा आपको कोई भी रिप्लाई नहीं मिलेगा। और जब मैं आपका रिप्लाई नहीं करूंगा तो फिर आप नाराज हो जाओगे कि यार RAJ GURU JI तो बहुत बड़ा आदमी बन गया, हमारा तो कोई रिप्लाई नहीं कर रहा है। तो ऐसे में हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि भैया वीडियो को कंप्लीट देखिए। और मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूं, जब आप ये वीडियो कंप्लीट देख लोगे ना तो इन एडमिशन को लेके कोई भी डाउट्स आपके दिमाग में रहेगा ही नहीं। चलिए इसके लिए सबसे पहले तो भैया मेरा मोबाइल है वो हाथ में ले लेता हूं क्योंकि बहुत सारी बातें मैंने पॉइंट वाइज हैं यहां पे लिख रखी है, अब सारी तो मेरे भी दिमाग में नहीं रहती है। देखिए, इन एडमिशन को लेके सबसे पहली और सबसे बड़ी खास बात जो इस बार बड़ा परिवर्तन हुआ है, और बड़ा परिवर्तन यह हुआ कि इस बार नए सेशन यानी सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस से, अब मैं हर बार तेईस चौबीस नहीं बोलूंगा, आप समझ लीजिएगा। तो यहां पे देखिए एक साथ चार कक्षाओं में RTE के तहत प्रवेश प्रक्रिया शुरू हुई है, जिसमें जो पूर्व प्राथमिक कक्षाएं हैं, प्री प्राइमरी कक्षाएं हैं, या फिर जिसे अपन आज के समय में double P three four five बोलते हैं, एल के जी यू के जी, पता नहीं क्या क्या नाम निकाल दिए। इनके साथ साथ यहाँ पे फर्स्ट क्लास में भी भैया एडमिशन होंगे। तो ये एक सबसे बड़ा संशय बना हुआ था, सबसे बड़ा सवाल था स्कूल साथियों का और अभिभावक साथियों का, क्या फर्स्ट क्लास में भी एडमिशन होंगे या नहीं होंगे। तो भैया चारों ही क्लास में एक साथ है प्रवेश शुरू होंगे, रूल के मुताबिक है, आप यहां पे आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा यहां पे देखिए एक सबसे बड़ी खास जानकारी बताऊंगा आगे बढ़ने से पहले। देखिए, कोई भी यदि गवर्नमेंट इंप्लॉय है तो भैया गवर्नमेंट इंप्लॉय है वो RTE के तहत अपने बालक या बालिका के लिए आवेदन मत कीजिएगा, अन्यथा भविष्य में आपको समस्या आ सकती है। कैसी समस्या आएगी, क्यों आवेदन नहीं करना है, जब आप वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आपको पता है वो लग जाएगा। चलिए अब पॉइंट वाइज मैं यहां पे बात करता हूं। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात है पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के साथ साथ फर्स्ट क्लास में भी आवेदन वो शुरू होंगे, और इसी के साथ जिन परिवार की आर्थिक स्थिति कमजोर है उन्हीं के ही यहां पे देखिए आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। अब अपनी राजस्थानी भाषा में बोलते हैं ना दायनाडे, अरे भैया दायनाडों के लिए नहीं है, जिनके पूरे परिवार की जो वार्षिक आय है ढाई लाख से कम है तो वो इसके लिए पात्र हैं। बाकी भैया सभी से निवेदन करता हूं आप आवेदन मत कीजिएगा, अन्यथा बाद में आपको यहाँ पे समस्या आ सकती है। इसके अलावा जो आवेदन है केवल और केवल ऑनलाइन ही स्वीकार किए जाएंगे, डेट आगे मैं आपको बताऊंगा, ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। इसके बाद यहां पे देखिए अभिभावकों से मेरा कोल्ड निवेदन है, कोल्ड मेरी रिक्वेस्ट है। देखिए जब भी आप आवेदन करो, चाहे तो आप खुद करो या किसी ई मित्र या कंप्यूटर सेंटर वालों के माध्यम से कराओ, तो भैया बड़ा ही सावधानी पूर्वक आपको आवेदन करवाना, क्योंकि हर बार मेरे पास इतनी समस्याएं आती हैं कि RAJ GURU JI आवेदन के समय ये गलती हो गई, वो गलती हो गई, नाम में हो गई, डी ओ बी में हो गई, कास्ट में हो गई, कैटेगरी में हो गई, कैसे चेंज करवाएं। तो भैया बाद में कभी भी चेंज नहीं होगा, ध्यान करके सुन लीजिएगा, बड़ी ही सावधानी पूर्वक भरना है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, चार बार नहीं, भैया बार बार देखो, उसके बाद Form को फाइनल लॉक करना है। ठीक है, शायद आप समझ गए होंगे, मैं इसलिए जोर लगा रहा हूं क्योंकि ये बड़ी समस्या है साथियों के सामने। ठीक है, चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पे देखिए, जिन स्टूडेंट का पहले आरटी के तहत प्रवेश हो चुका है वो भैया पुनः आवेदन नहीं कर सकते। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है, क्योंकि इसको लेके बहुत सारे अभिभावक साथियों ने मुझसे पूछा, क्योंकि इस बार यहाँ पे ये जो पूर्व प्राथमिक कक्षाओं का जो लफड़ा चला है, यहाँ पे देखिए लास्ट सेशन में यहाँ पे चला है और भैया स्कूल वाले एडमिशन नहीं दे रहे, तो अभिभावक साथियों ने ये प्लान बनाया या फिर स्कूल साथियों का ये कहना था कि आप अगले साल है आवेदन कर दीजिएगा। तो भैया यदि आरटी के तहत है किसी भी कक्षा के अंदर यहाँ पे देखिए अगर आपके बालक बालिका का एडमिशन हो चुका है, चाहे स्कूल वालों ने आपको अनुमति दी हो या नहीं दी हो, तो भैया आप दोबारा आवेदन नहीं कर सकते। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। और जो पीछे वाला लफड़ा चल रहा है ना, इसके लिए मेरी एक अलग से वीडियो आएगी, क्या क्या जानना चाहते हो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। चलिए इसके अलावा दोस्तों यहां पे देखिए जो बालक या बालिका है, देखिए उस स्कूल में अगर पढ़ रहा है प्रेजेंट टाइम में, मान लीजिए जिस स्कूल में बालक बालिका पढ़ रहा है तो उसी स्कूल में है आरटी के तहत आवेदन किया जा सकता है। तो ये संशय अपना दूर कर लीजिएगा। इसके अलावा किसी भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहा है, दूसरे के लिए भी आवेदन करना चाहता है तो वो कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके साथ यहां पे देखिए जो भी आपके, जब आप आवेदन करोगे तो आवेदन के समय सबसे एक जरूरी और सबसे बड़ा दस्तावेज है वो है बालक बालिका का आधार कार्ड। तो ये आपके पास होना जरूरी है, अगर नहीं है तो भैया जल्दी से बनवा लीजिएगा। आधार कार्ड को लेकर आगे जानकारी आपको बताऊंगा, बड़ी ही खास है, ध्यानपूर्वक आपको सुनना। इसके अलावा जब भी आप आवेदन करो तो देखिए आवेदन के समय आप अधिकतम पांच स्कूलों में है एक साथ आवेदन कर सकते हो। आपको पांच स्कूलों का मौका मिलेगा, आपके एरिया में जो भी स्कूल है पांच में आप एक साथ वो आवेदन कर सकते हो। और इसके साथ देखिए आप जो आवेदन है, अगर आप ग्रामीण निवासी हो तो आप अपनी ग्राम पंचायत की स्कूलों में ही आवेदन कर सकते हैं। यदि आप शहरी निवासी हो तो आप अपने शहरी निकाय या अपने ही वार्ड की जो स्कूल है उन्हीं में आप आवेदन कर सकते हो। यदि दूसरी ग्राम पंचायत या फिर दूसरा शहर है तो उसमें आप आवेदन नहीं कर सकते, क्योंकि यहां पे काफी सारे ऐसे अभिभावक साथी हैं जो अपना गांव या फिर शहर छोड़ के किसी दूसरे शहर में हैं, नौकरी करते हैं और वहां पर अपने बालक बालिका का एडमिशन दिलाना चाहते हैं। तो भैया ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यहां पे देखिए जो कैचमेंट जो एरिया होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है, ठीक है। आवेदन तो हो जाएगा लेकिन बाद में रिजेक्ट है वो कर दिया जाएगा, क्योंकि स्कूल साथियों को इस बारे में खास जानकारी नहीं है। सभी को ये बात नहीं कर रहा हूं, कुछ एक ऐसे हैं जो कम ध्यान रखते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पे देखिए, मान लीजिए आपने आवेदन कर दिया, ठीक है। आवेदन करने के बाद यहां पे एक एकीकृत लॉटरी निकाली जाएगी। सारी डेट आगे बताऊंगा, कब आवेदन होंगे, कब लॉटरी निकलेगी, आगे आपको बताऊंगा। तो यहां पे देखिए ये जो लॉटरी है ना, इस लॉटरी के आधार मानते हुए आपके बालक या बालिका का किसी भी प्राइवेट स्कूल में एडमिशन होने वाला है। यहां पे सबसे पहले यहां पे देखिए वरीयता क्रमांक आ जाएंगे, सीरियल नंबर है वो आ जाएंगे। सीरियल नंबर का मतलब है प्राथमिकता क्रमांक, मान लीजिए इसे एक नंबर, जैसे पांच स्कूलों में आपने आवेदन किया यहाँ पे एक स्कूल में एक नंबर आ गया, किसी में दस नंबर पे आ गया, किसी में पंद्रह नंबर पे आ गया, तो इस हिसाब से है। जब लॉटरी निकलेगी और लॉटरी और लॉटरी ऑटोमेटिक होगी, पोर्टल के द्वारा है, ऑटोमेटिक निकाली जाएगी। अब लॉटरी को लेके भैया झांसे में मत आना, बड़ी खास बात आपको बता रहा हूं, क्योंकि इसके चक्कर में पिछली बार बहुत सारे अभिभावक साथी वो लुट गए। अरे मैं तो लुट गया, है ना। तो क्या हुआ कि जो जो भी कंप्यूटर ऑपरेटर हैं, ई मित्र वाले हैं, वो क्या करते हैं कि भैया आप थोड़े से पैसे दे दो, हम आपके बालक बालिका का पहला नंबर ला देंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है, ऑटोमेटिक पता नहीं कौन सा सीरियल नंबर आएगा, तो किसी के बहकाव में आपको यहां पे नहीं आना, ठीक है, ऑटोमेटिक हो गए। चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पे देखिए, जैसे लॉटरी निकल जाती है, लॉटरी के बाद आपको उन पांच स्कूल के अंदर में से किसी एक स्कूल में आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। ऑनलाइन एक निश्चित डेट तक है आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, ठीक है ना। अगर आपने दो में आवेदन किया है तो दो में से एक में कर सकते हो, अगर एक में किया है तो एक में आप कर सकते हो। मैं तो मैक्सिमम पांच को आधार मानते हुए आपको ये जानकारी हो दे रहा हूं। अब रिपोर्टिंग के समय है आपको देखिए, जैसे आप आवेदन करोगे ना तो आवेदन के समय आपको कुछ दस्तावेज हैं वो अपलोड करने पड़ेंगे, और रिपोर्टिंग के समय आपको Document अपलोड नहीं करने पड़ेंगे। उस समय केवल आपको स्कूल चॉइस करने की भी मेरे बालक बालिका का इस स्कूल के अंदर मैं एडमिशन दिलाना चाहता हूं। बाय the way आप रिपोर्टिंग करना भूल जाते हैं तो बाद में देखिए ऑटोमेटिक है, किसी एक स्कूल में है यहां पे रिपोर्टिंग हो जाएगी, जो कि आपकी मन मर्जी की नहीं होगी। मन मर्जी से करना है तो डेट से पहले पहले ऑनलाइन रिपोर्टिंग है वो आप कर दीजिएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पे देखिए, रिपोर्टिंग करने के बाद स्कूल के द्वारा दस्तावेजों का वेरिफिकेशन होगा, और दस्तावेज यदि सही पाए जाते हैं तो वो वेरीफाई कर देंगे, ठीक है, जिसकी जानकारी आपको अपनी आईडी से एस एम एस के द्वारा मिलती रहेगी। समय समय पे आपको जो बालक बालिका का आपने आवेदन किया है उस आईडी से आपको अपडेट रहते रहना है, तो समय समय पे आपको जानकारी मिल जाती है। अगर यहाँ पे स्कूल के द्वारा उस बालक बालिका का Document है रिजेक्ट कर दिया जाता है तो वो भी जानकारी आपके पास आ जाती है, ठीक है ना। तो उसके बाद आपको सात दिन का मौका मिलेगा। अगले सात दिन में सही जो दस्तावेज है आपको एक बार अपलोड करने हैं, फिर आपको मौका नहीं दिया जाएगा। अगर डेट निकल जाती है तो उसके बाद आप दोबारा भी Document अपलोड नहीं कर सकते, इस बात को आपको खास तौर पर वो ध्यान रखना। चलिए यहां पर देखिए, पिछली बार बड़ी समस्या आई थी कि जो स्कूल साथी हैं बेवजह है गार्जियन या बालक बालिका के जो Document है वो रिजेक्ट कर देते या फिर एडमिशन को ही या फिर आवेदन को ही रिजेक्ट कर देते। तो इस बार ये बड़ी समस्या का समाधान यहां पे कर दिया है। स्कूल वाले किसी भी कंडीशन में किसी भी सूरत के अंदर आपके आवेदन को रिजेक्ट नहीं कर सकते, वो रिमार्क डाल सकते हैं, वो कमी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो इस बात को आपको ध्यान रखना, ये इस बार बड़ा बदलाव किया गया। चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पे देखिए अगली जानकारी है, जो भी मान लीजिए इधर से आपके पास स्कूल के द्वारा कोई भी कमी पूर्ति निकाली जाती है तो देखिए एक जानकारी तो आपके पास एस एम एस के द्वारा आ जाती है। उसके बाद क्या यहां पे देखिए आक्षेप या ऑब्जेक्शन लगाया है उसकी जानकारी जो नजदीकी सी बी ओ ऑफिस है उसकी आईडी पे चली जाती है, यानी सी बी ओ ऑफिस वाले आपको बता सकते हैं। और इसके अलावा मान लीजिए यहाँ पे बाद में आपका Document रिजेक्ट हो जाता है तो सी बी ओ की आईडी से उसे वेरीफाई करवाया जा सकता है, इसके लिए भी आपको यहाँ पे मौका है वो दिया जाएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अगर मान लीजिए जब आपके दस्तावेज का वेरिफिकेशन हो जाता है और आपने एक साथ पांच स्कूलों में आवेदन किया और किसी एक स्कूल में जहां पे आपने रिपोर्टिंग किया और वहां पे आपके बच्चे का आरटी के तहत है फाइनल एडमिशन हो जाता है, तो अन्य चार जो स्कूलें हैं उन पे आपके बालक बालिका का नाम शो नहीं होगा। क्योंकि यहां पे बहुत सारे ऐसे अभिभावक साथी हैं जो बार बार मुझसे पूछा करते हैं कि RAJ GURU JI हमें इस स्कूल में अपने बालक को है वो नहीं पढ़ाना, मैं तो दूसरी स्कूल चेंज करना चाहता हूं भैया, फिर बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा। तो जब भी आप यहाँ पे रिपोर्टिंग करो तो बड़ी ही सोच समझ और सावधानी पूर्वक करना है, कॉम्प्रोमाइज कर लेना, स्कूल वालों से पहले बात कर लेना कि सर आपकी स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, जो भी है आप जो भी वातावरण बनाना चाहते हो उनके साथ बना लीजिएगा, बाद में आपको यहाँ पे अवसर वो नहीं दिया जाएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पे कहना चाहूंगा, देखिए अब इसका मतलब ये नहीं कि लॉटरी के अंदर मान लीजिए आपके बालक बालिका का किसी स्कूल के अंदर एक नंबर आ गया प्राथमिकता क्रमांक या सीरियल नंबर एक आ गया, तो अब इसका मतलब ये नहीं कि आपके बालक बालिका का एडमिशन वहां पे फाइनल हो चुका है, ये जरूरी नहीं। ये डिपेंड करता है उस स्कूल की नॉन आरटी सीटों के आधार पर या जो यहाँ पे फीस देके जो बालक बालिकाएं पढ़ रहे हैं उनके एडमिशन के आधार पर यह डिपेंड करता है। हो सकता है कि किसी स्कूल के अंदर यहाँ पे देखिए बालक बालिका उस क्लास में हो ही नहीं, अगर बालक बालिका ही नहीं है तो भैया आरटी वाले स्टूडेंट का एडमिशन नहीं होगा। और उसके बाद में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक जो एडमिशन होते हैं, ये नहीं कि सबने स्टूडेंट ने यहाँ पे आवेदन कर दिया तो सबके एक साथ यहाँ आवेदन हो गए, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे देखिए एक रोस्टर जो प्रणाली है उसको काम में ली जाती है शिक्षा विभाग के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए हर जो दूसरा बच्चा है, यहाँ पे देखिए नॉन आरटी स्टूडेंट के आधार पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूं, हर जो दूसरा बच्चा है वो आरटी का होगा। और उसके बाद यहाँ पे देखिए जो तीसरा नंबर यानी पांचवा जो नंबर है वो भी आरटी का होगा। फिर उसके बाद हर चौथा बालक है वो आरटी के तहत होगा। जैसे मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण बता दूं, जैसे दो है, पांच है, नौ है, तेरह, इस नंबर पे आरटी वाले स्टूडेंट का एडमिशन चलता रहेगा। चलिए ये तो रही कुछ मुख्य बातें ओवरऑल की, ठीक है। अब अभिभावकों के लिए दो चार खास बातें आपको बताता हूं दोस्तों। पहली बात तो ये है कि देखिए जब भी आप अपने बालक या बालिका का आवेदन करो तो सबसे पहले तो आपको अपने बालक बालिका के जो जितने भी दस्तावेज हैं, Document है, उसे सही तरीके से चेक कर लेना, क्योंकि उसमें किसी प्रकार की गलती है तो आपको बहुत ज्यादा परेशानी होने वाली हो सकता है कि आपका आवेदन है वो भी रिजेक्ट कर दिया जाए। जितने भी Document है, Document के बारे में आगे मैं आपको यहां पे बताऊंगा। जैसे एक तो जो आधार कार्ड है सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आधार कार्ड में बालक की जो नाम की स्पेलिंग है, पिता के नाम की स्पेलिंग है, इसके साथ यहां पे इसकी डी ओ बी या फिर जन्म तिथि है और साथ साथ में उसकी category S C, S T, O B C है, तो भैया वो आधार कार्ड में चेक कर लीजिएगा। बहुत बड़ी दिक्कत आ रही है पिछले साल से ही, ठीक है ना।
इसके साथ यहाँ पे देखिए ये जो आपका जब भी मतलब स्कूल है, स्कूल को आप जरूर वेरीफाई करें। जब भी मतलब आप रिपोर्टिंग करो ना तो स्कूल को जरूर आप वेरीफाई करें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि स्कूल वाले भी धोखाधड़ी कर देते हैं। यहाँ पे कुछ जो स्कूलें होती हैं वो एक से लेकर पांच तक ही होती हैं, ठीक है ना, और फिर आगे तो उसके है नहीं। और ये आरटी के नियमों के अनुसार जो बालक बालिका है वो एक से आठ तक पढ़ता है, तो भैया बाद में कक्षा छह में आप कहां से पढ़ाओगे? अगर आप बीच में ले जाते हो तो भैया वो नॉन आरटी का हो जाता है, यानी आरटी के तहत है, आपको कोई भी फ्री नहीं पढ़ाएगा। तो ऐसे में स्कूल का आपको ध्यानपूर्वक चयन करना है और कॉम्प्रोमाइज करना है स्कूल वालों के साथ, ठीक है ना, जहां पे बालक को अच्छी पढ़ाई है वो मिल सके। चलिए इसके साथ दोस्तों यहाँ पे जितने भी दस्तावेज हैं भैया, वो दस्तावेज है जिस दिन लॉटरी निकाली जाती है उस लॉटरी डेट से पहले के बने होने चाहिए, ना तो लॉटरी के दिन के और ना ही लॉटरी के बाद है। ऐसे जो दस्तावेज हैं वो मान्य नहीं होंगे। खास तौर पे आपको ध्यान रखना है। सभी दस्तावेजों की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं और खास तौर पे आपका जो आय प्रमाण पत्र है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए इसके अलावा दस्तावेज की बात करते हैं कि आपको कौन कौन से दस्तावेज है वो जरूरत पड़ेगी। एक तो बालक के जैसे फोटो है, उसका आधार कार्ड है, इसका जन्म प्रमाण पत्र है। और जन्म प्रमाण पत्र मान लीजिए फिलहाल की स्थिति में आपके पास नहीं है तो यहाँ पे देखिए आधार कार्ड है वो भी एक बार के लिए मान्य है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता यदि बालक बालिका का जन्म गांव के अंदर हुआ है तो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता की रिपोर्ट है या फिर हॉस्पिटल की रिपोर्ट है, है वो मान्य होगा। लेकिन यहाँ पे खास जानकारी आपको बताऊंगा, जब ये जन्म प्रमाण पत्र आपका मान लीजिए उस स्कूल में एडमिशन फाइनल हो जाता है उस समय आपको इसकी जरूरत है वो पड़ने वाली। एक बार आवेदन के समय काम चल जाएगा, स्कूल वाले इसे रिजेक्ट भी है वो नहीं कर सकते। इसके बाद यहाँ पे आय प्रमाण पत्र सबसे इंपॉर्टेंट जो Document है वो है आय प्रमाण पत्र। हालांकि सभी जो जाति समुदाय के जो बालक बालिका हैं उनके लिए नहीं है। यहाँ पे देखिए जो एस सी एस टी हैं, इसके अलावा जो विकलांग हैं या फिर जो विधवा हैं, मान लीजिए जो यू क्षेत्र से विधवा है, बी पी एल परिवार से, तो उनके लिए आय प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं है। आय प्रमाण पत्र की किनको जरूरत है? जिनके पूरे परिवार की जो आर्थिक स्थिति है वो कमजोर है। जैसे एक तो ओ बी सी कैटेगरी वाले आते हैं, एक जनरल कैटेगरी वाले आते हैं, तो यहाँ पे उनकी आय ढाई लाख से कम है तो वो इसके लिए पात्र है, तब आपको यहाँ पे आय प्रमाण पत्र है वो देना पड़ेगा, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पे एक मूल निवास प्रमाण पत्र है वो भी आपको देना पड़ेगा। और मूल निवास प्रमाण पत्र बालक या अभिभावक दोनों में से किसी एक का वो चल सकता है। लेकिन मान लीजिए फिलहाल की स्थिति में आपके पास मूल निवास नहीं है तो इसके स्थान पर आप देखिए जैसे आप जो माता पिता का जो आधार कार्ड है या फिर राशन कार्ड है और इसके अलावा कोई ड्राइविंग लाइसेंस है, बिजली का बिल है जो कि छह माह से पुराना नहीं हो, एक बार के लिए आप इसे काम में ले सकते हैं, लेकिन बाद में आपको इसे बनवाना पड़ेगा।
इसके अलावा मान लीजिए देखिए परिसीमन लगा और परिसीमन लगने के बाद यदि आपके गांव में या फिर शहर के अंदर वार्ड चेंज हो गए, जैसे आपके आधार कार्ड या अन्य Document के अंदर है आपका वार्ड है वो कोई दूसरा है और फिलहाल की स्थिति में वार्ड है वो चेंज हो गया, तो ऐसे में आपको एक प्रमाण पत्र है वो देना पड़ेगा और ऑनलाइन आपको अपलोड करना पड़ेगा। और प्रमाण पत्र पर या तो गांव के सरपंच हैं या फिर वार्ड पंच है या फिर ग्राम सेवक है या फिर इसके अलावा शहर के अंदर जो भी पार्षद वगैरह वगैरह चेयरमैन है उनके आपको हस्ताक्षर करवाने हैं। फिर आपको ये Document है वो अपलोड करना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए आधार है शायद अपडेट नहीं करो और वार्ड है वो चेंज होते रहते हैं, तो इस बात को आपको खास तौर पर ध्यान रखना। चलिए ये तो थी कुछ खास बातें। अब मैं यहाँ पे देखिए एज का क्राइटेरिया है वो बता देता हूं कि कौन सी क्लास के लिए कितनी कितनी जो उम्र है बालक या बालिका की होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, यदि आप अपने बालक बालिका का डबल पी थ्री में एडमिशन दिलाना चाहते हैं तो इसकी जो उम्र है वो तीन वर्ष या इससे अधिक होनी चाहिए, लेकिन चार साल से कम होनी चाहिए, ठीक है ना। कैलकुलेशन कर लेना कौन सी डेट तक करना, आगे आपको बता दूंगा। डबल पी फोर के लिए यहां पे उम्र होगी तीन वर्ष छह माह से अधिक और पांच वर्ष से कम, ठीक है। इसके बाद डबल पी फाइव की बात करें, <coughs> सॉरी बहुत ज्यादा तेज बोल रहा हूं, ठीक है ना, काफी लंबी वीडियो हो गई है। तो डबल पी फाइव के लिए यहां पे चार वर्ष छह माह या फिर उससे अधिक लेकिन छह साल से कम, ठीक है। इसके बाद यदि कक्षा एक में आप प्रवेश दिलाना चाहते हैं तो बालक या बालिका की जो आयु है वो पांच वर्ष या या तो पांच वर्ष या फिर पांच वर्ष से अधिक लेकिन सात वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो यहां पे देखिए जो आयु की गणना है, एज का जो कैलकुलेशन है वो इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को आधार मानते हुए होगी। कहने का मतलब इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को आपके बालक बालिका के नियमानुसार ना तो जो जन्म तिथि वो कम हो और ना ही वो बड़ी हो, ना तो एक दिन कम हो और ना ही एक दिन वो बड़ी हो। आप काउंट कर लेना, करना कुछ नहीं है, सीधा सीधा आपको हिसाब लगाना है। एक तरफ है दो हज़ार तेईस लिख लीजिएगा और उसके नीचे है भैया जो भी बालक बालिका की एज है, जैसे दो हज़ार पंद्रह मान लीजिएगा, दस मान लीजिएगा, माइनस कर दीजिएगा, फिर मंथ है वो ऐसे एक दो तीन ऐसे गिन लेना। बिल्कुल साधारण मैंने आपको बताया है, इस हिसाब से आप काउंट कर सकते हैं। और एज को लेके है ना भैया मुझे कमेंट मत करना और मेल भी नहीं करना कि सर मेरे बालक बालिका की उम्र है दस जनवरी है दो हज़ार दस है या पंद्रह जो भी है, अब क्या वो पात्र है क्या? तो भैया एज का कैलकुलेशन आप ही कर लो ना। अब मेरे पास यार इतना टाइम कहां पे रहता है कि मैं हर एक बंदे को कैलकुलेशन करके दे दूं, है ना। गूगल बाबा बैठा है, कैलकुलेटर आपके पास है, एज गणना के सीधा साधा आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब यहां पे देखिए दोस्तों बात करते हैं आवेदन की। ठीक है, मैंने आपको बताया कि जो आवेदन है वो ऑनलाइन है, वो स्वीकार किए जाएंगे। अब आवेदन डेट है सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए दोस्तों, यहां पर तो मैं आपको केवल आवेदन डेट के बारे में बता रहा हूं, प्रोसेस के और नियमों के बारे में बता रहा हूं। ऑनलाइन आवेदन कैसे किया जाता है इसके लिए हमारी अलग से वीडियो आने वाली है, वेट कीजिएगा। जैसे ही वीडियो आ जाएगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है उसका लिंक है, अपडेट वो कर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए देखिए सबसे पहले तो क्या होगा, अभिभावक को है वो आवेदन करना पड़ेगा और आवेदन करने की जो डेट रहेगी वो उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस से लेकर दस अप्रैल दो हज़ार तेईस तक, यानी लास्ट डेट है दस अप्रैल दो हज़ार तेईस। हालांकि जानकारी आपको देना चाहूंगा कि डेट है वो बढ़ेगी, लेकिन मैं आपको कहूंगा कि लास्ट डेट का आपको इंतजार नहीं करना, इसी को आधार मानते हुए जल्दी से आप अपना आवेदन वो कर दीजिएगा। और फिलहाल की स्थिति में देखिए आज हम ये वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, यानी अट्ठाईस मार्च को हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो फिलहाल तक यहाँ पे देखिए जो आवेदन प्रोसेस है या उसके रूल है, नियम है, कोई भी जानकारी आपको पोर्टल पे नहीं मिलेगी, क्योंकि फिलहाल है पोर्टल अपडेट नहीं हुआ है। और ऐसे में आपको कहना चाहूंगा, हो सकता है कि देखिए इन्होंने डेट तो है यहाँ पे देखिए उनतीस मार्च है वो दे दी, तो शायद हो सकता है कि इसमें दो चार दिन या पांच दिन का और समय है वो लग सकता है, तो ऐसे में डेट आगे बढ़ाई जाएगी। तो बार बार कमेंट ये भी मत करना कि सर आवेदन शुरू नहीं हुए, ये डेट है वगैरह वगैरह। तो देखिए टेक्निकल खामियां आती रहती हैं, तो आप वेट कर लीजिएगा। जैसे ही यहाँ पे आवेदन प्रोसेस शुरू होगी ना तो मेरा वीडियो आने वाला है, जब मैं वीडियो अपलोड कर दूं उसके बाद आप आवेदन कर देना, ठीक है, जल्दी से जल्दी बनाने की कोशिश करूंगा। चलिए इसके बाद आपको क्या करना है, देखिए लॉटरी निकलेगी और लॉटरी की जो डेट रहेगी वो बारह अप्रैल दो हज़ार तेईस रहेगी। फिलहाल ये जो दिशा निर्देश जारी किए गए ना, इसके अनुसार यहाँ पे बारह अप्रैल को आपको पता है वो लग जाएगा कि कौन सी स्कूल के अंदर है आपके बालक या बालिका का जो प्राथमिकता क्रमांक है वो कितना नंबर आए, ठीक है, ये पोर्टल पर ही आपको पता लग जाएगा। आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से लॉटरी का पता है वो लगाया जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। रिपोर्टिंग की जो डेट रहेगी वो बारह अप्रैल से लेके बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस के बीच में रहेगी। और इसके बाद यहां पे देखिए स्कूल के द्वारा Document का वेरिफिकेशन या जांच की जाएगी और डेट रहेगी बारह से लेके छब्बीस अप्रैल तक रहेगी। इसके बाद यहां पे देखिए अभिभावक द्वारा संशोधन किए जाएंगे Document. कहने का मतलब जब स्कूल के द्वारा रिजेक्ट कर दिए जाते हैं और उसके बाद अभिभावक को पुनः Document अपलोड करने पड़ेंगे और पुनः Document अपलोड करने की जो डेट रहेगी वो बारह अप्रैल दो हज़ार तेईस से लेकर पांच मई दो हज़ार तेईस के बीच में रहेगी, ठीक है। इसके बाद यहां पे देखिए सी बी ओ के द्वारा यहां पे जो आपके आपने री अपलोड किए हैं Document उनके द्वारा वेरिफिकेशन होगा। अब की बार यहां पे जब आप री अपलोड करोगे ना तो स्कूल वाली I D से है वो वेरीफाई वगैरह वगैरह कुछ नहीं होगा। अब की बार सी बी ओ है वो ऑफिस है उसके द्वारा है वेरीफाई होने वाले। इस दिशा निर्देशों के अनुसार हो सकता है कि शायद बाद में स्कूल वालों की I D पे दे दिए जाए, वो एक अलग बात है। जब पोर्टल ओपन होगा तभी मैं इसके बारे में आपको सही जानकारी है वो दे सकता हूं। चलिए इसके बाद यहां पे देखिए समस्त ऑटोमेटिक। उसके बाद मान लीजिए यहाँ पे जो रिपोर्टिंग भी बालक बालिकाओं ने नहीं की है या फिर स्कूल के द्वारा Document वेरिफिकेशन भी नहीं किए हैं, तो सारा काम फिर ऑटोमेटिक हो जाएगा ऑटो वेरिफिकेशन का, ठीक है। ये रहेगी डेट है तेईस मई दो हज़ार तेईस को। उसके बाद यहाँ पे देखिए पोर्टल द्वारा ऑटोमेटिक सीटों का चयन कर देगा। स्कूल वालों का लफड़ा ही खत्म कर दिया। पहले क्या करना पड़ता था कि हर जो स्कूल है कि भाई हाँ मैं इसको प्रवेश देता हूं, मैं इसको नहीं देता हूं, ऐसा करना पड़ता था। आजकल ऐसा काम नहीं है। जिस प्रकार से नॉन आरटी वाले स्टूडेंट की सीट यदि पोर्टल को मिल जाती है उस क्लास के अंदर, ऑटोमेटिक वो कर देगा कि भैया ये तीन नंबर वाला इसमें एडमिशन हो गया, सारा झंझट खत्म कर दिया, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पे एक तरह से स्कूल वालों पे थोड़ी सी लगाम है वो लग गई। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए पोर्टल के द्वारा ओवरऑल की बात करूं, यहाँ पे जब फाइनल यहाँ पे एडमिशन किया जाता है तो ये डेट रहेगी यहाँ पे पच्चीस मई से लेके पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस तक, यानी ठीक है ना, सब कंप्लीट काम हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो दोस्तों ये है वो डेट, ठीक है ना। इस डेट से पहले पहले आपको पूरा काम है वो कंप्लीट करना है। तो आशा रखता हूं कि शायद आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी वो समझ में आ गई। हालांकि वीडियो तो काफी लंबी हो गई क्योंकि काफी सारी जानकारी मुझे देनी थी, फिर भी यदि आपको ऐसा लग रहा है कि मैं कोई बात बताने से चूक गया हूं या फिर भूल गया हूं, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट है वो कर सकते हैं। और ध्यान रखना, देखिए जिस प्रकार से मेरे पास एक ही समस्या के ज्यादा कमेंट आते हैं तो मैं कमेंट का रिप्लाई कभी नहीं करता हूं, मैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो है वो लेकर आता हूं। तो ऐसे में हमारी वीडियो को आप है वेट करते रहिएगा, लेटेस्ट अपडेट की जानकारी वो लेते रहेगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी है वो शेयर कर देना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ। लेकिन आगे एक और जानकारी आपको चलते चलते देना चाहूंगा जो कि मैं यहां पे भूल गया। देखिए ये दिशा निर्देश यदि आपको डाउनलोड करना है तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो। वेबसाइट का नाम है W W W dot Rajguruji dot com. तो यहाँ पे जितने भी लेटेस्ट अपडेट आएंगे, ऑर्डर आएंगे, नोटिफिकेशन आएंगे, उनकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और साथ साथ में हमारे जो अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है और ट्विटर है, यहाँ पर भी अपडेट की जानकारी मैं आपको देता रहूंगा, क्योंकि कई बार हो सकता है कि मैं इधर उधर गया हूं तो वीडियो के माध्यम से आपको समय पर जानकारी नहीं दे पाऊं, तो अदर हमारे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनके द्वारा भी मैं आपको जानकारी वो देता रहता हूं। तो अब चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं एक अगली नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।